Hello friends, welcome back to our channel. तो आज हम यहाँ पे करने वाले mental illness, जिसको हिंदी में मानसिक रोग कहा जाता है। और इससे पहले मैंने आपको अन्य क्वेश्चन करा दी, अगर आपने वो सब नहीं देखा तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और उसका प्लेलिस्ट बना दिया गया। तो मानसिक रोग कई मानसिक स्वास्थ्य स्थितियों को संदर्भित करता है, ऐसे विकार जो आपकी मनोदशा, सोच और व्यवहार को प्रभावित करते हैं। मानसिक रोग के उदाहरण हैं जैसे डिप्रेशन, अवसाद, चिंता और खाने के विकार। कई लोगों को समय-समय पर मानसिक स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होती है, लेकिन यह मानसिक बीमारी बन जाती है जब इसके लक्षण अक्सर तनाव पैदा करते हैं और कार्य करने की आपकी क्षमता को प्रभावित करते हैं। उसके बाद देखेंगे, एक मानसिक बीमारी आपको बहुत दुखी कर सकती है और अपने दैनिक जीवन में समस्याएं पैदा कर सकती है, जैसे कि school या काम या रिश्तों में समस्याएं। ज़्यादातर मामलों में लक्षण दवाओं के संयोजन के साथ प्रबंधित किया जा सकते हैं, किए जा सकते हैं। उसके बाद इसका प्रकार है बाइपोलर डिसऑर्डर, अल्जाइमर डिजीज़। तो ये सब आप लोग पढ़ लीजिएगा वीडियो को पॉज करके। उसके बाद यहाँ पे लक्षण है उदास महसूस करना, ध्यान केंद्रित करने की क्षमता में कमी, अत्यधिक भय या चिंता, मनोदशा में अत्यधिक परिवर्तन। उसके बाद है दोस्तों और अन्य गतिविधियों से अलग होना, थकान, कम ऊर्जा या सोने में समस्याएं, वास्तविकता से अलग हटना यानी कि भ्रम। उसके बाद है शराब या नशीली दवाओं का सेवन, खाने की आदतों में बदलाव। उसके बाद आत्मघाती सोच। और उसके बाद इसका कारण देखेंगे तो आनुवांशिकता, जन्म से पहले कुछ पर्यावरण कारकों का संपर्क, मस्तिष्क का कार्य। और इसका बचाव के लिए देखेंगे तो चेतावनी के संकेतों पर ध्यान दें। अगर आपको कोई बदलाव महसूस होते हैं तो अपने चिकित्सक से संपर्क करें। नियमित चिकित्सा प्राप्त करें। स्वास्थ्य चिकित्सक के पास जाना ना छोड़ें, खासकर यदि आप ठीक महसूस नहीं कर रहे हैं। उसके बाद है सहायता प्राप्त करें। मानसिक स्वास्थ्य की स्थिति का इलाज करना कठिन हो सकता है यदि आप लक्षणों के खराब होने तक प्रतीक्षा करते हैं। उसके बाद है अपना ध्यान रखें। पर्याप्त नींद, पौष्टिक आहार और नियमित व्यायाम महत्वपूर्ण है। और इसका निदान देखेंगे तो शारीरिक परीक्षण, लैब टेस्ट, मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन और उपचार है। अस्पताल में भर्ती होने की ज़रूरत, मनोचिकित्सा, दवाई, वैकल्पिक उपचार जैसे कि योग, ध्यान, पौष्टिक आहार, व्यायाम। और उसके बाद इसमें लिखा हुआ है इसका नुकसान क्या क्या है तो दुख और जीवन के आनंद में कमी, पारिवारिक समस्याएं, रिश्तों में समस्याएं, सामाजिक अलगाव। तो यही था आज के इस वीडियो में mental illness. तो उम्मीद करता हूँ आपको सही में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.